සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
UKRAINE में और रशिया में युद्ध हो रहा है और निशाने पर हमारा आरक्षण है। जो शैतान होता है, जो देशद्रोही होता है, वो कभी कोई मौके छोड़ता नहीं। आरक्षण जो रिजर्वेशन है, इसका नाम बेशक आरक्षण है, ये हिस्सेदारी है, रिप्रेजेंटेशन है। आरक्षण का शाब्दिक अर्थ कुछ और होता है। इस संवैधानिक हिस्से में संविधान के द्वारा, भारत के द्वारा दिया हुआ हिस्से में जब कोई इसके लिए बदनाम करता है, इसका विरोध करता है, तो वो संविधान का विरोध करता है और संविधान का विरोध करता है तो देश का विरोध करता है और देश का विरोध करता है तो देशद्रोही होता है। भारत में आज ऐसी स्थिति है कि कोई देशद्रोही कमेंट आता है तो उस पर कोई सजा, उस पर कोई गिरफ्तारी, उस पर कोई कानून काम नहीं करता। लोग खुलेआम संविधान में, धाराओं में दिए हुए प्रदत्त आदेश को, देश के आदेश को नहीं मानते और बदनाम करते हैं। UKRAINE और रशिया के हमले में जो आरक्षण पे बदनामी हो रही है, उससे भी ज्यादा गंभीर बात यह है कि देश का एक होनहार बच्चा जो डॉक्टर बनकर चार साल में पढ़कर लिखकर बड़ी मुश्किल से UKRAINE से भारत आता, देश की सेवा करता, वहां वो युद्ध में मारा गया, अकाल मृत्यु को प्राप्त हुआ। और उस अकाल मृत्यु को प्राप्त होने के बाद उसका जो यहाँ देशद्रोही लोग प्रचार कर रहे हैं, जो राजद्रोह कर रहे हैं, जो गद्दार लोग हैं देश के, वो कह रहे हैं कि वो नहीं मारा जाता अगर आरक्षण ना होता। ऐसी पोस्ट, ऐसी बातें प्रचार प्रसार में चल रही हैं और पूरे देश में इन देशद्रोही बातों को, संविधान विरोधी बातों को रोकने वाला कोई सिस्टम है नहीं। इसलिए समण संघ की बड़ी आवश्यकता हो जाती है। ये जो आरक्षण की बात है और जो रिजर्वेशन की बात है, दरअसल आरक्षण का मतलब है आरक्षण। आरक्षण का मतलब होता है रक्षा देने वाला, जिसका रक्षण हो, जिसकी गारंटी हो। जैसे आप रेल के टिकट का आरक्षण कराते हैं, आरक्षण कराते हैं, बस के टिकट का आरक्षण कराते हैं, आरक्षण कराते हैं, सिनेमा के टिकट का आरक्षण कराते हैं, उसको आरक्षण बोलते हैं। जो पहले पहुंच जाएगा उसे मिल जाएंगी, सारी सीटें भी मिल सकती हैं। रेल अगर पूरी बोगी बुक कराना चाहे तो करा सकता है, सिनेमा हॉल एडवांस में पूरा बुक कराना चाहे तो करा सकता है। आरक्षण में कहीं भी कहीं कोई ये समस्या नहीं है कि एक सीट चाहिए या दो चाहिए, मगर हिस्सेदारी और जो प्रतिनिधित्व होता है, जो रिप्रेजेंटेशन होता है, जो हमें दिया हुआ है, वो संख्या के अनुपात में देश का हिस्सा है, देश के लोगों का हिस्सा है, उनको मिलना चाहिए, उनको मिलता है, कम या ज़्यादा। मेरे तीन दोस्त के साथ में मैं तीन चार साल पहले तक पानी में तैरता था, यानी स्विमिंग करता था। उनमें से दो लोग वो थे जो महाभारत के बंटवारे के समय जब महाभारत को काट पीट कर छोटा भारत किया गया, निकम्मे लोगों द्वारा मेरे भारत महान को छोटा किया गया, बांटा गया, तो वो उस हिस्से को छोड़ के इधर आ गए। इनको यहाँ रिफ्यूजी बोलते हैं, जो आज के समय पाकिस्तान जिसको बोला जाता है, या बांग्लादेश, या जिसको और भी जो अफ़गानिस्तान या ईरान बोला जाता है, वहाँ से जो लोग आए हैं। तो हम यहाँ एक उसमें ओबीसी जो आज का है, जिसकी cast सुनार के नाम से जानी जाती है, ओबीसी वो और एक मैं, हम पानी में तैरते हैं, बड़ी अच्छी हमारी दोस्ती है, बहुत बढ़िया दोस्ती है। तो हुआ ये कि उनके जो बच्चे हैं, उनके बच्चे एक साथ सबके बड़े हुए, मेरा बच्चा बड़ा हुआ और उनके बच्चों के एडमिशन की बात आई, सभी को पढ़ना था। तो तैरते तैरते बातचीत होती रहती थी, तो वो कहने लगे कि एक के बच्चे को राजस्थान में एडमिशन मिल रहा है, दूसरे के बच्चे को महाराष्ट्र में मिल रहा है, उनको दिल्ली में नहीं मिला, और जो तीसरा ओबीसी था उसको दिल्ली में एडमिशन मिल गया रिजर्वेशन की वजह से। तो वो आपस में लड़ रहे थे और आरक्षण को दोष दे रहे थे, आरक्षण को खूब बक रहे थे। तो जब वो तैरते तैरते और बकते बकते पूरे आपस में तर्क वितर्क करते करते थक गए, तो फिर मैंने इंटरवीन किया। मैंने उनसे पूछा, आप मुझे ये बताइए कि आप ये कहना चाहते हैं कि जो रिक्शे वाला दिल्ली के अंदर है उसका बच्चा ना पढ़े, उसका बच्चा कॉलेज में ना जाए? तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम तो चाहते हैं कि रिक्शे वाले का बच्चा कॉलेज में जाए, पढ़े। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई क्या आप ये चाहते हैं कि जो शेड्यूल cast हैं उनके बच्चे ना पढ़ें? तो उन्होंने कहा जी हम ऐसा भी नहीं चाहते। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या आप ये चाहते हैं कि जो शेड्यूल ट्राइब के बच्चे हैं वो ना पढ़ें? कह रहा जी हम ये भी नहीं चाहते। तो क्या आप ये चाहते हैं कि जो ओबीसी के बच्चे हैं वो कॉलेज में ना ना जाए, ना पढ़े, उनके एडमिशन ना हो? तो उन्होंने कहा जी हम ऐसा भी नहीं चाहते। तो मैंने उससे पूछा कि क्या आप ये चाहते हैं कि जनरल के बच्चे ना पढ़ें? बोले हम ऐसा भी नहीं चाहते, हम तो चाहते हैं कि देश के हर बच्चे पढ़ें, सारे बच्चे कॉलेज में जाएँ, सारे बच्चे कॉलेज में जाके पढ़ लिख के अपडेट हों। तो मैंने उनसे कहा फिर आपस में लड़ क्यों रहे हो, समस्या कहाँ है? तुम ये देखो कि तुमको लड़ा कौन रहा है। तुम ये कहते हो कि भाई सबके बच्चे पढ़ने चाहिए, रिक्शे वाले के भी पढ़ने चाहिए, मजदूर के भी पढ़ने चाहिए, एससी के भी, एसटी के भी, ओबीसी के भी, मुस्लिम के, देश का हर बच्चा पढ़ना चाहिए। तो भाई पढ़ने से रोक कौन रहा है? कि तुम्हारे बच्चों को जो दिल्ली में एडमिशन नहीं मिला उसकी ज़िम्मेदारी शेड्यूल cast के लोगों की या ओबीसी के लोगों की या एसटी के लोगों की रिजर्वेशन में या कोई रिजर्वेशन अलग तरह का है, उन लोगों की कहाँ है? वो आपके बच्चे को कहाँ रोक रहे हैं? वो तो अपना गिना चुना हिस्सा ले रहे हैं जो उनको सरकार ने दिया है।
भाई कॉलेज कौन को नहीं खोल रहा है, सीटें कम क्यों हैं, कॉलेज में एडमिशन क्यों नहीं हो रहे? इतने सारे जब बच्चे हैं, सरकार को पता है कि इतने सारे बच्चों को बहुत सारे कॉलेज चाहिए और उसी सिटी में चाहिए, तो ज़िम्मेदारी किसकी? तो वो तीनों चुप हो गए और खामोश हो गए। उनको समझ में आ गया कि हम तो बेकार लड़ रहे हैं, दरअसल हमको तो कोई लड़ा रहा है जो हमको ये कहता है कि सीटें आरक्षण में आपकी शेड्यूल cast ले गए, ओबीसी ले गए, एससी ले गए, एसटी ले गए। भाई सीटें वो नहीं लेके जा रहे, दरअसल सीटें क्रिएट नहीं की जा रही हैं, जानबूझ के कॉलेज नहीं बनाए जा रहे हैं। इस बात को उठाते नहीं क्योंकि अंधभक्ति में सारे सारे समाये हुए हैं और उनके दिमाग में एक प्रोपेगेंडा, एक प्रचार डाला जा रहा है कि आरक्षण वालों की वजह से सीट नहीं मिल रही है। यही आरक्षण नहीं मिलने का जो सिलसिला है, व्यक्ति जो लड़का स्टूडेंट है जो डॉक्टर बन के आने वाला था, मरा वो वहाँ पर है गोली से, अपनी गलती से मरा है। युद्ध के क्षेत्र में बंकर से निकल के खाना लेने जा रहा था, गोली लग गई। युद्ध क्षेत्र में तो सारे मारे जाते हैं, जो निकलेगा बाहर वो मारा जाएगा। गोली को नहीं पता कि वो व्यक्ति कौन है कौन नहीं है। गोली चलता हुआ आदमी देखती है, गोली लग जाती है, आदमी मर जाता है। लड़का मर गया, हमें सबको बड़ा दुख है कि हमारा एक डॉक्टर चला गया। मगर भाई वो जो लड़का वहाँ पढ़ने गया और जो वहाँ पढ़ रहा है उसका कारण तो समझो। अगर उसका कारण नहीं समझोगे और खामे का बदनाम करोगे और जहर फैलाओगे और शैतान का काम करोगे तो एक युद्ध यहाँ यहाँ करा दोगे, यूक्रेन का और रशिया का वहाँ हो रहा है यहाँ करा दोगे। तो क्या देशद्रोही हो, क्या देश में युद्ध कराना चाहते हो? तो थोड़ा इसको सीख लो, थोड़ा ध्यान दे दो। यहाँ 268 लोग हैं, क्योंकि तर्क वितर्क और जानकारी लगातार अपडेट होती रहनी चाहिए और सवालों के जवाब जैसे सवाल आते हैं वैसे देते रहना चाहिए, बल्कि सवाल दागते रहना चाहिए ताकि सामने वाले का मुँह बंद हो जाए। भारत सरकार यानी कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसकी जो MBBS की सीट है नीट के अंदर नब्बे हजार छह सौ पिछहत्तर हैं। नब्बे हजार छह सौ पिछहत्तर मेडिकल कॉलेज में सीट्स हैं जो हर साल डॉक्टर के लिए नीट से बच्चे क्वालिफाई करते हैं। तो सरकार इससे ज्यादा सीट बढ़ाती नहीं, तो क्या करें? ये प्राइवेट और गवर्नमेंट सारे सेक्टर की बात है। और बच्चे कितने बैठते हैं? बच्चे बैठते हैं पंद्रह लाख चालीस हजार। तो पंद्रह लाख चालीस हजार बच्चे डॉक्टर बनना चाहते हैं और सीट है सिर्फ नब्बे हजार छह सौ पिछहत्तर। तो ये जो चौदह लाख लोग हैं, साढ़े चौदह लाख लोग हैं, ये कहाँ जाएँगे? इनके लिए कॉलेज कौन खोलेगा? इसमें भी जो गवर्नमेंट की सीट है वो चौवालीस हजार पांच सौ पचपन है, यानी कि आधी सीट है। तो आधी सीट में जो एडमिशन होता है, जो नीट में सबसे ज्यादा मेहनत करते हैं बच्चे और सबसे ज्यादा नंबर लेके आते हैं, उनका एडमिशन होता है। उसमें रिजर्व कैटेगरी के बच्चे भी होते हैं और जनरल कैटेगरी के बच्चे भी होते हैं, सब तरह की उसमें कैटेगरी के बच्चे होते हैं, सबकी सीट है। इसका मतलब वो सारे बच्चे टॉप मार्क्स लेके आते हैं। आप ये नहीं कह सकते उसमें कि शेड्यूल cast के नंबर कम है या शेड्यूल ट्राइब के कम है या ओबीसी के कम है या जनरल के कम है, वो सारे टॉपर हैं। और कई केसों में तो शेड्यूल cast शेड्यूल ट्राइब के बच्चों के मार्क्स ज्यादा आ रहे हैं।
तो बची सीट कितनी? चौवालीस हजार एक सौ बीस सीट बची जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के पास है। अब इसका खेल समझिए कि ये खेल क्या हो रहा है। नीट में उन्होंने पासिंग मार्क्स बना रखे हैं अट्ठारह परसेंट। भाई आपने अट्ठारह परसेंट मार्क्स क्यों बना रखे हैं नीट में? जब 720 का पर्चा होता है तो 720 में अगर 138 नंबर किसी के आ जाते हैं तो पास हो जाएगा, वो डॉक्टर बनने लायक हो जाएगा। तो आपने परसेंटेज 18 परसेंट की बजाय 50 परसेंट पे करो, 60 परसेंट पे करो, क्योंकि जब सीट ही नब्बे हजार हैं तो आप जानबूझ के पंद्रह लाख चालीस हजार में से आधे यानी आठ लाख सत्तर हजार को पास कर रहे हैं। भाई आठ लाख सत्तर हजार को पास क्यों कर रहे हो जब सीट एक लाख से कम है? जब सीट नब्बे हजार है तो आठ लाख सत्तर हजार क्यों पास किए जाते हैं? इस खेल को समझो। यहां व्यापार है, यहां बाजार है, क्योंकि सीट कितनी है जो बिकाऊ सीट है, जो बाजार में सीट है चौवालीस हजार एक सौ बीस, और पास कितने किए? आठ लाख सत्तर हजार। आठ लाख सत्तर हजार में से चौवालीस हजार सीट सरकार की निकल गई, तो आठ लाख पच्चीस हजार सीट बची। आठ लाख पच्चीस हजार सीट कहां भरी जाएंगी? सिर्फ चौवालीस हजार एक सौ बीस लोग लोगों पे। तो एक सीट पे उन्नीस आदमी पास किए जा रहे हैं। भाई सीट एक है, आप उन्नीस हजार आदमी, उन्नीस आदमी पास कर रहे हो, तो अट्ठारह लोग तो उसमें आएंगे नहीं। तो वो क्यों करते हैं? वो दरअसल इसलिए करते हैं क्योंकि वो अच्छा ग्राहक ढूंढते हैं जो एक करोड़ से डेढ़ करोड़ रुपए उनको दे सके। अब यहां नंबर कितने भी हों, वो जो आठ लाख बीस हजार कैंडिडेट पास किए हुए बचे हैं, जिनमें अट्ठारह परसेंट वाले भी हैं, अट्ठाईस परसेंट वाले भी हैं, तीस परसेंट वाले भी हैं, पचास परसेंट वाले भी हैं, उनकी औकात नापी जाती है कि वो पैसा कितना दे सकते हैं। ये चौवालीस हजार एक सौ बीस सीट हर साल बिकती हैं देश के अंदर। इनका कोई सिस्टम नहीं है, इनकी कोई मेरिट नहीं है, इनकी सिर्फ एक मेरिट है कि आपके पास पैसा कितना है। उस पैसे पे बार्गेनिंग होती है। कुछ कोटा सीट होती हैं जो कॉलेजों की होती हैं, उन पे बार्गेनिंग होती है। तो लड़के और हमारे बच्चे एक करोड़ और डेढ़ करोड़ और दो करोड़ नहीं दे पाते। वो जो शेखरप्पा का, जो, जो शेखरप्पा के फादर हैं, जो लड़का मरा है MBBS का, उसके फादर कहते हैं कि इंटरव्यू में कि दो करोड़ रुपए देने की मेरी औकात नहीं थी, मेरे पास दो करोड़ नहीं, नहीं थे, मगर पच्चीस लाख में अरेंज कर सकता था रिश्तेदारों वगैरह से लेकर, तो मैंने पच्चीस लाख अरेंज कर लिए। छह सात लाख हर साल देने होते थे, तो मैंने अपना लड़का यूक्रेन भेज दिया पढ़ने के लिए। अच्छा किया, बहुत सारे बच्चे वहां हैं। तो आपको शर्म आनी चाहिए कि आपके देश के अंदर एक से लेकर डेढ़ करोड़ में MBBS बनता है, जबकि वो जो देश है, यूक्रेन देश है, वो डेवलप कंट्री है, वो अच्छा कंट्री है, वहां तो रेट दो करोड़ की बजाय चार करोड़ होना चाहिए था। वो कैसे पच्चीस लाख में मैनेज कर लेते हैं और यहां कैसे डेढ़ करोड़ रुपए में मैनेज नहीं हो पा रहा है? तो दोष किसका है? दोष प्राइवेट कॉलेजों का है जिन्होंने दो करोड़ रुपए मांगे और डेढ़ करोड़ मांगे। दोष सरकार का है जो ये नहीं समझ सकी कि जब पच्चीस लाख में वहां डॉक्टर बन जाता है तो अपने बच्चों को यहाँ पंद्रह लाख में, दस लाख में अगर प्राइवेट ही करना है तो डॉक्टर बना ले, और कभी ध्यान नहीं दिया।
तो किसकी गलती से मरा है? इसमें आरक्षण कहाँ से आ गया? इसमें आरक्षण कौन लेके भाग गया भाई? अपनी कमी को छुपाने के लिए, अपनी गलती को छुपाने के लिए सारे दोष S C S T OBC आरक्षण और कुछ नहीं दिखाई देता, सिर्फ़ ये दिखाई देता है और खूब इसका प्रचार होता है और कोई प्रचार को रोकने वाला है नहीं। तो प्रचार को आपको रोकना है क्योंकि प्रचार आपके खिलाफ है। आरक्षण को ऐसे ही खत्म किया गया है। आरक्षण कैसे खत्म किया गया है? जैसे <clears throat> एक जो माँ होती है, जब उसका छोटा बच्चा कोई कीमती चीज़ उठा लेता है, मोबाइल उठा लिया जैसे बच्चे ने, अब माँ को डर है कि ये जो मोबाइल है ये फेंक देगा, ये तो खिलौना समझ के ले रखा है, छोटा बच्चा है, फेंक देगा, तोड़ देगा तो मोबाइल चला जाएगा। मोबाइल कीमती है, एक लाख का हो सकता है, पचास हज़ार का हो सकता है, साठ हज़ार का, दो लाख का हो सकता है। तो माँ क्या कहती है? माँ ये कहती है, बेटा छी छी, ये गंदा है, गंदा है, इसको फेंक दे, फेंक दे, गंदा, छोड़ दे, इसको छोड़ दे, मैं तुझे बढ़िया देती हूँ, हप्पा देती हूँ, खाना देती हूँ। तो दूसरे हाथ में उसके लिए जो उसकी फेवरेट टॉफी या जो कुछ ऐसी चीज जो उसको खिलाना नहीं चाहती मगर बच्चे को पसंद है, रिश्वत के रूप में उसको देती है दूसरे हाथ में, और पहले हाथ से बच्चे को यकीन दिलाती है कि ये गंदी चीज है, इसको फेंक दे, इसको छोड़ दे। तो बच्चा माँ पे यकीन करता है, तो खाने की चीज के लालच में आ जाता है, तो खाने की चीज पकड़ता है और मोबाइल को छोड़ देता है, मोबाइल ले लेता है। वही ठीक जो पॉलिसी है वो हमारे आरक्षण को खत्म करने के लिए, बहुत पॉलिसियाँ हैं आरक्षण को खत्म करने के लिए, एक ये भी है कि हमारे बच्चों के दिमाग में ये डाला जाता है आरक्षण गंदा है, आरक्षण अरे ये castsystem को करता है, अरे तुम क्या छोटी cast के हो, आरक्षण को मना करो। अभी एक हैवल्स का एड आया था कुछ दिन पहले, हैवल्स वाले एड में एक आरक्षण का पर्चा लिखा था और एक बिना आरक्षण का पर्चा लिखा था। एक लड़की आती है, वो बिना आरक्षण का पर्चा उठाती है, तो बच्चों के दिमाग में ये भरने के लिए उसका विरोध हुआ, वो वापस हो गया एड। तो हमारे बच्चों को ये बताने के लिए कि आरक्षण को अपने आप छोड़ दो, ये गंदी चीज है। अरे भाई, आरक्षण गंदी चीज नहीं है। इस बात को हर एक बच्चे को बताना चाहिए कि आरक्षण जस्ट गेटवे है एडमिशन लेने देने के लिए। आपकी हिस्सेदारी है, देश की प्रॉपर्टी में आपकी हिस्सेदारी है, देश के संसाधनों में आपकी हिस्सेदारी है, आपका अधिकार है, आपका जन्मसिद्ध अधिकार है, और बड़े अधिकार के बदले छोटा मिला है। कैसे अधिकार है? क्योंकि हमारी जितनी जनसंख्या है उतने कॉलेजों में, उतने एडमिशन में, उतने इंजीनियरिंग में, उतने एमबीए में, उतने आईएएस में, उतने आईपीएस में, उतने एजुकेशन में, सब में हमारा उतना परसेंट हिस्सा है। वो हमारी हिस्सेदारी है, बल्कि हमारी कम है। जो पिछली हिस्सेदारी है जो मिली नहीं सत्तर साल पहले से, हमको डबल मिलनी चाहिए, पिछला भी तो पूरा होना चाहिए, रिकवर होना चाहिए, वो तो हमें मिला नहीं। तो आरक्षण सिर्फ और सिर्फ एक दाखिले का जरिया है, पास होने का जरिया नहीं है। इसको दिमाग में बैठा लेना भाई सब लोग। जब कहीं आरक्षण की बात हो कि आरक्षण से एडमिशन मिलता है, जैसे 10 परसेंट इकोनॉमिक वीकर क्लास को आरक्षण मिलता है, जैसे सैनिकों का कोटा होता है, जैसे विकलांगों का कोटा होता है, आरक्षण होता है, जैसे एससी का होता है, जैसे ओबीसी का होता है, जैसे एसटी का होता है, ये सिर्फ उनके आने का दरवाजा है।
हर व्यक्ति को मिनिमम मैक्सिमम जो भी वहाँ उन्होंने बना रखा है पासिंग मार्क्स के लिए पढ़ना पड़ता है। हर बच्चे को पढ़ना पड़ता है। आज तक कोई भी आरक्षण का बच्चा बिना पढ़े पास नहीं हुआ। तैतीस परसेंट कम से कम मार्क्स कहीं होते हैं, कहीं फिफ्टी परसेंट होते हैं, वो उसको लेके ही आने हैं। किसी किसी भी उल्लू के पट्टे ने टीचर ने आज तक हमको ज़ीरो मार्क्स में पास नहीं किया है। हम, बल्कि हमें डबल मेहनत करनी पड़ती है। हमको प्रैक्टिकल में मार्क्स नहीं मिलते, हमारे मार्क्स काटे जाते हैं, हमारे साथ में डिस्क्रिमिनेशन होता है, हमें ढंग से पढ़ा नहीं जाता, हमको ढंग से किताब नहीं मिलती, खाना नहीं मिलता, ये सारी चीज़ें अलग हैं। तो आरक्षण के जो बच्चे आते हैं, वो बहुत स्ट्रगल करके आते हैं और वो पास होके आते हैं और उसके बाद भी वो आगे उनको ताने मारे जाते हैं कि ये तो आरक्षण के हैं, ये तो ऐसे हैं और ये तो वैसे हैं। वो अभावों में पढ़ के आए हैं, तब भी अपने आप को प्रूव करते हैं और जो पूरी सुविधाओं के साथ पढ़ के आते हैं, वो निकम में सिद्ध हो रहे हैं और आज के समय तो पूरा प्रूव हो चुका है इस बात के लिए कि कितने काबिल लोग हैं और कितने नहीं हैं। तो आरक्षण में जो पास होता है, वो पासिंग मार्क्स में पास होता है तो लोग कहते हैं, अरे ये आरक्षण वाले आ गए, ये पास होके आ जाते हैं। अरे भाई, जो टीचर हैं वो निकम्मे हैं पढ़ाने वाले आरक्षण वालों को। वो टीचर निकम्मे क्यों हैं? टीचर इसलिए निकम्मे हैं कि भाई टीचरों को अगर लगता है कि आरक्षण वाले ये तैतीस परसेंट पे या पचास परसेंट पे या वैसे ही पास होके आ जाते हैं तो पासिंग मार्क्स बढ़ा दो ना, कौन मना करता है? जिसमें दम होगा वो पास कर लेगा। तैतीस परसेंट की बजाय फिफ्टी परसेंट कर लो पासिंग मार्क्स, सिक्सटी परसेंट कर लो, सेवेंटी परसेंट कर लो। जहाँ हम पास होंगे हमारे पीछे बाकी लोग आएँगे, हम इतने मेहनती लोग हैं, इसलिए हमारी कमी नहीं है। शिक्षा में जो पढ़ाने वाले जो टीचर हैं, जो प्रोफेसर हैं, जो बड़े बड़े अपने आप को बुद्धिजीवी कहते हैं, उनकी शिक्षा में कमी है। इसलिए भारत एजुकेशन सिस्टम में पिछड़ा हुआ है। इसलिए भारत सारे सिस्टम में इसका पायदान सबसे नीचे आता है, क्योंकि इसको पढ़ाने वाले जो टीचर हैं वो ठीक नहीं है, वो काबिल नहीं है। हम तो काबिल हैं, पढ़ने वाले काबिल हैं, पढ़ाने वाले नाकाबिल हैं। अगर पढ़ाने वाले काबिल होते तो भारत की सारी यूनिवर्सिटियाँ टॉप रैंकिंग में होती। भारत की यूनिवर्सिटी टॉप रैंकिंग में है ही नहीं, कोई पूछता नहीं भारत की यूनिवर्सिटियों को। बल्कि MBBS पढ़ के भारत से अगर बाहर जाओगे तो आपको टेस्ट देना पड़ेगा, उनका देश टेस्ट लेता है। और यूक्रेन से अगर पढ़ के आप जाओगे तो आपका यूरोप में कोई टेस्ट ही नहीं लेगा, क्योंकि वो यूरोप का कंट्री है, उसकी मान्यता ज्यादा है, 25 लाख में ज्यादा मान्यता है, और 1.5 करोड़ के जो यहाँ डॉक्टर बन रहे हैं उनकी मान्यता बेकार है, उनको वहाँ टेस्ट देना पड़ता है। तो काबिल कौन है? काबिल वो टीचर है, काबिल यहाँ के टीचर नहीं है। अगर यहाँ के प्राइवेट कॉलेजों के टीचर काबिल होते तो उनका टेस्ट नहीं होता। ये सारी बातें सब बताती हैं, बार बार बताती हैं कि ये जो शैतान लोग हैं, ये जो देशद्रोही लोग हैं, ये मौत का भी फायदा उठाते हैं, ये लाशों के भी फायदा उठाते हैं कि मरता कहीं और है युद्ध में, बेटा किसी का गया, डॉक्टर देश, देश का गया, और ये आरक्षण को बदनाम कर रहे हैं, आरक्षण पर गोली चला रहे हैं।
ये जो समस्या है, ये समस्या बहुत भारी है। कहीं भी कुछ भी होता है तो ये हमको कमज़ोर मान के और ये हमारे बच्चों पे हमला करते हैं कि इस इस वजह से हो गया, उस वजह से हो गया, ऐसे हो गया और वैसे हो गया। अट्ठारह परसेंट मार्क्स पर नीट के अंदर पैसे दे के जो लोग डेढ़ डेढ़ और दो दो करोड़ लेकर डॉक्टर बन रहे हैं, उसमें हमारे बच्चे नहीं है। हमारे बच्चों के पास में डेढ़ दो करोड़ रुपए नहीं है। हमारे बच्चे तो स्ट्रगल करते हैं जो चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचपन सीटें गवर्नमेंट की उसमें आ जाएँ, उसके लिए मेहनत करते हैं और ये सीटें लगातार कम हो रही हैं। ये सारे सारे मेडिकल जो कॉलेज हाथ से जा रहे हैं, प्राइवेट बढ़ते जा रहे हैं। इसलिए समण संघ की आवश्यकता है कि हम देश में वही जो पुराना सिस्टम था कि पाँच सौ रुपए में, हज़ार रुपए में, दो हज़ार रुपए में डॉक्टर हमारे बच्चे बन जाएँ और उनको लाइब्रेरी किताब मिले और उनको हॉस्पिटल में छूट मिले ताकि वो देश में सेवा कर सके। क्योंकि देश में जो सेवा कोरोना के समय की है, वो सारे डॉक्टर जितने भी थे वो गवर्नमेंट सेक्टर के थे और गवर्नमेंट सेक्टर में सब हमारे डॉक्टर हैं, क्योंकि एक लाख और डेढ़ लाख पे वही काम कर सकते हैं जो प्राइवेट सेक्टर के डॉक्टर हैं और जो जनरल कैटेगरी के डॉक्टर हैं, उनको तो एक एक ऑपरेशन से दस दस लाख चाहिए। उनका तो जो एक एक पेशेंट है उसको भर्ती करके वो आठ आठ दस दस लाख का बिल बनाते हैं। हमारे डॉक्टर धंधे में नहीं है क्योंकि हमारे प्राइवेट हॉस्पिटल है ही नहीं और ना वो प्राइवेट हॉस्पिटल में वहाँ जाते हैं। वो बड़े ह्यूमनिटी वाले हैं, बड़े मानवतावादी हैं, वो कल्याण करते हैं, इसलिए वो गवर्नमेंट के सारे काम करते हैं और गवर्नमेंट चलती ही उनसे है और चली ही उनसे। कोरोना में अगर देश बचा है तो हमारे डॉक्टर से बचा है पूरे देश के अंदर। इसलिए आरक्षण के बारे में जब भी कोई बात करे तो आप उसको कमेंट करके लिखिए कि आप निकम्मे हो, आप नालायक हो, आप देशद्रोही हो, आपको पता नहीं है कि आप क्या बोल रहे हो। आरक्षण संवैधानिक है, संविधान ने दिया हुआ है और आरक्षण तुम्हारे फादर की जेब से नहीं आता है, आरक्षण हमारे फादर की जेब से आता है और हमारे फादर की चीज हमारी चीज है और हमारे फादर की जो दी हुई प्रॉपर्टी है वो हमारी प्रॉपर्टी है, वो देश की प्रॉपर्टी है। इसलिए अपना मुँह बंद रखें और किसी की मरे हुए बच्चे की लाश पर जश्न मनाना बंद करें और ये गाली बकना बंद करें। उनको कहना पड़ेगा, उनको जवाब देना पड़ेगा। अगर उनको जवाब नहीं देंगे तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए समण संघ के सभी लोगों को ये समझना चाहिए कि जो वॉर है, जो वॉर चल रही है वहाँ तो तोप और गोलों से चल रही है, मगर भारत के अंदर जो चल रही है वो नॉलेज से चल रही है, जानकारी से चल रही है। जानकारी सबसे बड़ा हथियार होता है। बुद्ध ने जानकारी दी थी, कोई डंडा नहीं चलाया। बुद्ध ने जानकारी इतनी परफेक्ट दी कि सारे चारों खाने चित्त कर दिए। बहुत लोग आए उनसे तर्क वितर्क करने के लिए, कोई कर ही नहीं पाया। एक तो नीयत बिल्कुल साफ थी, एक ईमानदारी के साथ में जो काम करते थे, मेहनत के साथ में, और कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर था। बाबा साहब Ambedkar अकेले थे, कोई तोप का गोला नहीं चलाया, कोई बंदूक नहीं चलाई, सिर्फ जानकारी देते थे, जानकारी लेते थे, जानकारी देते थे। और उनके जितने अनुयायी थे वो उन्होंने किताब नहीं पढ़ी, मगर जो बाबा साहब जानकारी देते थे उसी जानकारी को आगे बढ़ाते थे तो जीत गए। अभी हमारे लोग जानकारी ले जाकर ले जाकर अपने घर में रख लेते हैं, गुल्लक में बंद कर देते हैं, तिजोरी में बंद कर देते हैं, ताला लगा लेते हैं, रात को सो जाते हैं।
जानकारी बहुत बढ़िया बताई आज Sudhir Raj Singh ने। अभी आरक्षण हमारा अधिकार है, आरक्षण ऐसा है। अरे भाई जानकारी को बताई मैंने बहुत अच्छी है, इसको ताला लगा के रखोगे, इसको व्हाट्सएप पे नहीं लिखोगे, इसका वीडियो नहीं बनाओगे, इसकी राइटिंग नहीं करोगे, इसको लिख के नहीं भेजोगे, इसको चर्चा में नहीं लेके आओगे, तो ये जानकारी बेकार है, कोई फायदा नहीं। फिर तो बच्चे पिटने ही पिटने हैं, फिर तो मरने ही मरने हैं। तो जानकारी जो बाबा साहब ने दी है, जानकारी जो बुद्ध ने दी है, वो जानकारी आगे बढ़ानी है और जानकारी पे काम करना है। खाली जानकारी नहीं बढ़ानी, जानकारी पे काम करना है। तो काम क्या करना है? काम ये करना है कि जानकारी बढ़ाने के लिए जानकारी के टर्मिनल्स होते हैं। जैसे आपने मोबाइल के टर्मिनल्स दे देखे होंगे, मोबाइल से एक टर्मिनल से एक वाइब्रेशन जाती है और वो चारों तरफ फैल जाती है। जैसे टीवी टावर देखें आपने, टीवी टावर से एक सिग्नल जाता है, पूरे देश में फैल जाता है। जैसे रेडियो के सिग्नल देखें आपने, एक रेडियो का टावर होता है, एंटीना होता है, सारे रेडियो के फ्रीक्वेंसी फैल जाती है। ठीक वैसे ही हमारी जानकारी के जो टर्मिनल हैं वो हमारे इकट्ठे होने के सेंटर हैं। जैसे अब महाराष्ट्र के अंदर महाराष्ट्र समण संघ बन गया है, वो जानकारी का टर्मिनल पूरे महाराष्ट्र में जानकारी फैलाएगा। अब वो जिलों में उतरेंगे, उनका जो महिला संघ है वो बनने जा रहा है। उत्तर प्रदेश के अंदर समण संघ उत्तर प्रदेश के बनने वाले हैं, जो जैसे लोग बनाएंगे बनेंगे। हरियाणा का समण संघ तैयार होकर बन गया है, उसकी तेरह तारीख को मीटिंग है। दिल्ली समण संघ काम कर रहा है। ये सारे सब समण संघ के हैं। इसके अलावा घटक तैयार हो रहे हैं, घटक तैयार कर रहे हैं। डॉक्टरों का सेंटर अलग बन चुका है, इंजीनियरों का अलग बन चुका है, वकीलों का अलग बन चुका है, जो महिलाएं हैं उनका अलग बन चुका है, जो टीचर है उनका अलग बन चुका है, जो वड्डा संघ है उनका अलग बन चुका है। ये सारे के सारे टर्मिनल हैं। इन टर्मिनलों पे जानकारी को डेवलप करना है और जानकारी को एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल पे पास करना है। अगर आप जानकारी को लेके बैठे रहे और टर्मिनल तक नहीं दिया आपने, तो टर्मिनल को देने के बहुत सारे तरीके कल भी बताए। चाहे कैसे ही करो आप, चाहे वीडियो बनाओ, चाहे हाथ से लिखो, चाहे टाइप करो, चाहे पोस्ट करो, चाहे पोस्ट बनाओ, या मुंह से बोलो, या टीवी में आओ, कुछ भी करो, आपको जानकारी ट्रांसफर करनी है, अपने पास नहीं रखनी है, आगे बढ़ाते रहनी है। आगे बढ़ती हुई जानकारी अपने आप डेवलप होती रहती है, वो धीरे धीरे सब तक पहुंच जाएगी, हमारा काम बन जाएगा। इसलिए टर्मिनल बनाने के लिए हमको इकट्ठा होना है, हमको मिलना है, ताकि हम जानकारी का आदान प्रदान तेजी से कर सकें। और सबसे अच्छी बात है कि हम यहाँ किसी भी हालत में पैसे को इन्वॉल्व नहीं होने देते और पैसा यहाँ हमारा फैक्टर नहीं है, इसलिए जानकारी हमारी तेजी से बढ़ रही है, टर्मिनल्स हमारे बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और बहुत तेजी से लोग काम करना चाह रहे हैं, जुड़ना चाह रहे हैं, तो उतनी तेजी से आपको काम करना पड़ेगा। अगर आप काम नहीं करेंगे तो ये लोग तो इतने शातिर और इतने तेज हैं कि बच्चा किसी का मरता है, लाश किसी की होती है और सूली पर आरक्षण चढ़ जाता है बिना बात खामे खा, क्योंकि हम लोग जानकारी को आगे तक नहीं बढ़ा रहे हैं। अगर हम उनका जानकारी से जवाब नहीं देंगे तो हम मारे जाएंगे। इसलिए जानकारी हथियार है। इस हथियार का खूब अच्छी तरह से चिंतन मनन करके इसको आगे बढ़ा के इसको मूव करते रहना चाहिए। जितना इसे आगे बढ़ाते जाएंगे इतना ये वेपन तेज होता जाएगा और लोगों तक पहुंचता जाएगा और हमारे बच्चों की जान बचा देगा। ये भारत के अंदर सबसे जरूरी काम है जो हमें करना चाहिए।
इसलिए जुड़ने और जोड़ने की जो कवायद है, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो रोटी खाने से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रोटी आदमी खाता है इसलिए कि जीवित रहे, और अगर अपनी सुरक्षा नहीं करेगा तो खाता रहे रोटी, होता रहे मोटा, कोई भी मार के चला जाएगा। भाई सुरक्षा में भी तो टाइम लगाना है आपने। किसी देश के अंदर अगर आर्मी कम होती है, सुरक्षा के संसाधन कम होते हैं, लोग कहते हैं जी आर्मी का बजट 25 परसेंट है, आर्मी का बजट 30 परसेंट है, मिलिट्री का बजट 30 परसेंट है, ये कुछ करती नहीं है, ये कोई प्रोडक्टिव नहीं है। अरे भाई वो जो आप 75 परसेंट जो कमा रहे हो उसको बचा रही है वो वो दुश्मन से आपके देश को और आपको बचाती है, तो दुश्मन का हमला होगा, आप बचोगे तो आपका 75 परसेंट पैसा बचेगा, आपकी मेहनत बचेगी। इसलिए 25 परसेंट पैसा हर साल खर्च किया जाता है देश के सुरक्षा में। आप अपने बच्चों की सुरक्षा में कितना खर्च कर रहे हो? पैसे की तो बात छोड़ो, टाइम कितना खर्च कर रहे हो? वहाँ देश की सेवा में नौजवान लगते हैं, नौजवान थोड़ा बूढ़ा होता है उसको रिटायरमेंट देके घर भेज देते हैं। यहाँ नौजवान चाहिए। आपके नौजवान कहाँ हैं, कहाँ लग रहे हैं, क्या सिस्टम बनाया, क्या नहीं बनाया? आज तक सत्तर साल में किसी भी व्यक्ति ने सुरक्षा का कोई सिस्टम नहीं बनाया। कहीं ना कोई टर्मिनल है, ना कोई संघ है, ना ही कोई ऐसा कोई सिस्टम है कि एक आवाज अगर कहीं कुछ बोले तो पूरे देश में उसका मैसेज चला जाए, ऐसा कोई मैसेज नहीं है। अभी तो छोटी छोटी बातों पर ही लड़ाई हो रही है, मारकाट हो रही है। इन छोटी छोटी बातों से निकल के हमें बहुत तेजी से बढ़ना है। तो मेरे इस बात को बताने के बाद से आज हम एक नया सेक्शन स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि हमें काम की बात करनी है। तो जो अंतिम, जो डेली का जो अंतिम कंसेप्ट होगा, जैसे आज मेरा अंतिम कंसेप्ट है, तो उसके बाद में जिन जिन लोगों ने मीटिंग लगाई है और जो जो मीटिंग एक्चुअल या फिजिकल मीटिंग लगा रहे हैं, वो अपनी मीटिंग का यहाँ सबको बताएँगे। एक तरह से ये हमारा समर संघ का बुलेटिन है, क्योंकि सबको जानकारी डेली होनी चाहिए कि कौन सी मीटिंग कहाँ पर है, कहाँ नहीं है। और किसी व्यक्ति ने अगर कोई नई बात की है, नई बात सोची है, नई बात समझी है, तो वो यहाँ बताए कि वो क्या है। ये एक तरह से नया समाचार सबको मिलना चाहिए। तो यहाँ जितने भी लोगों ने मीटिंग लगाई है, सबसे पहले मेरे बाद वो मीटिंग बताएँगे किस किस की कौन कौन सी मीटिंग है, अपनी तैयारी कर लें। और जो सुधीर कुमार सर हैं बहादुरगढ़ वाले, उन्होंने चौदह अप्रैल के लिए एक बहुत बढ़िया समण संघ के नियम कायदे पर चलते हुए बाबा साहब का जन्मदिन मनाने का एक प्रोग्राम बनाया, जो उन्होंने खुद ईजाद किया है, वो इसके बारे में बताएँगे यहाँ के, ताकि सभी लोग बाबा साहब का जन्मदिन उसी तरह से मनाएँ जैसे उन्होंने वहाँ ईजाद किया है, पैदा किया है। और ये बहुत बड़ी आइडिया है जो वो लेके आए हैं। तो उनका आइडिया सुनो, क्योंकि सारे जो आइडिया हैं, जो आइडियाज हैं वो एक से एक बढ़कर आ रहे हैं, क्योंकि सारे श्रमण संघी लग गए हैं। तो उसके बाद फिर और बात और, और बात करेंगे। इसलिए जिद है जुड़ने की, जुड़ के मानेंगे चाहे कुछ भी हो जाए, और हर हालत में जुड़ेंगे। दुनिया की कोई ताकत हमको जुड़ने से रोक नहीं सकती। काम बहुत अच्छा चल रहा है। मैं यहाँ अपना जो कॉन्सेप्ट है वो समाप्त करता हूँ, और उसके बाद सभी जो लोग मीटिंग वाले, पहले मीटिंग वाले आएँगे और फिर सुधीर कुमार सर आएँगे, वो अपना बताएँगे कि चौदह अप्रैल हमको कैसे मनाना है। उसके बाद जो हैंड रेज है फिर वो लेंगे। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ततियम्पि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।